नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप एक फार्मासिस्ट आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं mometasone cream के बारे में और इस वीडियो में पूरे फुल डिटेल्स में देखेंगे कि mometasone का यूज़ क्या होता है, warnings क्या होते हैं और इसको कैसे अप्लाई किया जाता है। और इसके साथ ही साथ इस वीडियो में देखेंगे कि इसको किस स्ट्रेंथ में बनाया जाता है, किस ब्रांड नेम से आपको मार्केट में मिल जाएंगे, साइड इफेक्ट्स इसके क्या हैं, इन सारे चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप वीडियो को शुरू से अंत तक बिना स्किप किए ज़रूर देखें। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आने वाले हर एक नोटिफिकेशन की अपडेट आपको मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं mometasone cream होता क्या है। तो mometasone cream जो है एक स्टेरॉइडल मेडिसिन है जो कि जिसे कि हम लोग mometasone furoate के नाम से भी जानते हैं।
mometasone cream का यूज स्किन से रिलेटेड बहुत सारे डिजीज़ को सही करने के लिए यूज़ में लिया जाता है।
आगे देखते हैं mometasone के स्ट्रेंथ क्या है। तो mometasone जो है वो 0.1% के फॉर्म में इसे बनाया जाता है जिसको कि यूज़ में लिया जाता है। अब इसके आगे देख लेते हैं डोजेस फॉर्म। mometasone के क्या क्या डोजेस फॉर्म है वो देख ले रहे हैं। तो ये जो है ये आपको क्रीम के फॉर्म में, ऑइंटमेंट और इनहेलर के फॉर्म में ईजिली मिल जाएगा, आप इसे मार्केट से ले सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम लोग mometasone cream के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं ब्रांड नेम, किस ब्रांड नेम से आपको ये मिलेंगे। जब आप इसे मार्केट में ख़रीदने जाना है तो आपको कुछ ब्रांड नेम की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो ब्रांड नेम्स क्या होंगे। तो इसके जो पॉपुलर ब्रांड नेम है वो है एलोकॉन, एलोमेट और Momate. और इसके अलावा जो mometasone है वो अपने जेनरिक नेम से भी मार्केट में अवेलेबल है, तो आप इसके जेनरिक नेम से भी खरीद सकते हैं। हो सकता है ये आपके एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग इसके जगह पे कोई और ब्रांड नेम से आपको ये क्रीम मिले, आप उसे भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें जो अंदर में जो कंपोजिशन होगा वो mometasone furoate ही रहेगा, तो आप इसे ले सकते हैं। अब इसके आगे हम देख लेते हैं यूजेज। तो यूजेज को पूरे फुल डिटेल्स में देखते हैं कि जो mometasone है वो उस क्रीम का यूज़ कहाँ कहाँ पे करते हैं। तो इसका जो यूज़ है Atopic eczema में हम लोग करते हैं। इसमें होता क्या है कि जो पेशेंट होते हैं उनके स्किन पे क्या होती है कि सूजन आ जाती है और सूजन के साथ साथ ईचिंग रहेगी, खुजली चलती रहेगी, जिससे पेशेंट को बहुत सारे परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो उस जगह पे अगर mometasone अगर अप्लाई किया जाए तो उससे काफ़ी जल्द राहत मिलती है। अब इसके अलावा जो होता है वो फिर कंटेक्ट डर्मेटाइटिस में भी इसका यूज़ किया जाता है। इसमें क्या होता है कि यह भी एक स्किन डिजीज़ ही है जो कि जनरली आपको सोप लगाने से या फिर ज्वेलरी पहनने के वजह से हो जाती है। और ये जो होती है जनरली देखा जाता है कि गर्दन के नीचे हो जाती है या फिर और भी पूरे बॉडी में भी हो सकती है। तो वहाँ पे भी डॉक्टर अपने पेशेंट को mometasone cream प्रिस्क्राइब करते हैं, जिसको यूज़ करने के बाद उन्हें काफ़ी फ़ायदा मिलता है। अब इसके आगे देखते हैं जो अगला यूज है वो क्या है। तो अगला जो है Lichen simplex नाम से एक डिजीज़ होती है, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। इसमें पेशेंट के सिर के इसमें पेशेंट को क्या होता है कि उनके सिर पे क्या होता है वाइट या रेड कलर के पैचेस हो जाते हैं और स्वेलिंग हो जाती है और साथ ही साथ खुजली भी चलती रहती है। आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे कैसे पैचेस बन गए हैं उसके गर्दन पे पेशेंट के, ये पूरे सिर में भी हो जाता है, फिर हाथ पैर में भी देखने को मिलता है। तो ये भी परेशानी देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे भी डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा फिर Cystic acne में भी इसका यूज किया जाता है। Cystic acne में क्या होता है कि इसमें जो पेशेंट होते हैं उनके चेहरे पे एक्ने हो जाता है और साथ ही साथ पेन रहता है और पेन रहेगा जिसके वजह से क्या होता है कि पेशेंट बहुत परेशान रहते हैं। तो वहाँ पर भी mometasone cream डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, जिसको लेने के बाद जो पेशेंट होते हैं वो उन्हें ये इस परेशानी से छुटकारा मिल जाता है। जैसे आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं कि एक्ने हो जाता है, यहाँ पर इसको यूज़ किया जाता है। इसके अलावा फिर Nail infection में भी यूज़ किया जाता है। Nail infection में क्या होता है कि जो नेल होता है वो कट कट के गिरने लगता है, झड़ने लगता है और वहाँ पे क्या होता है बहुत ज़्यादा दर्द रहता है। तो इसमें भी इसे डॉक्टर द्वारा दिया जाता है, जिसको लगाने के बाद पेशेंट को काफ़ी जल्द आराम मिलता है। तो वहाँ पे भी इसका यूज़ किया जाता है। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि कभी भी आप इस क्रीम को यूज़ करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से मिल लें, अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इस क्रीम को यूज़ करें। अब इसके आगे देख लेते हैं warnings क्या क्या हैं, किस किस कंडीशन में आप इसे नहीं लगा सकते हैं। तो जो वार्निंग है ये आपको सनलाइट में आपको लगा करके नहीं निकलना है। फिर या फिर इसके अलावा अगर आप स्टेरॉइडल क्रीम से अगर आपको सेंसिटिविटी है तो वहाँ पर भी आपको नहीं लगाना होगा। फिर इसके अलावा अगर आपके बॉडी पे कहीं कट लग जा रहा है तो कट पे भी इसको mometasone cream को नहीं लगाया जाता है। तो इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान रखना होगा, वहाँ पे आप इसे नहीं लगा सकते हैं। अब इसके आगे देख लेते हैं कि ये जो क्रीम होता है mometasone, इसको आप लगाना कैसे है, इसको अप्लाई कैसे करना है आपके बॉडी पे। तो जैसे कि आप यहाँ पे डिस्प्ले पे देख सकते हैं, सबसे पहले आपको क्या हो करना होगा कि अपने जो जो भी जहाँ पे भी जिस सरफेस पे इसको लगाना है, जिस बॉडी पार्ट में इसको लगाना है, वहाँ पे पहले उसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लें। फिर उसके बाद से उसको ड्राई कर लें। सुखाने के बाद ही वहाँ पे एक हल्की सी लेयर लें, हल्की सी परत वहाँ पे लगाएँ और अच्छे तरीके से मसाज कर दें और उसके बाद से उसको ओवरनाइट छोड़ दें। तो उससे क्या होगा कि बहुत ही जल्द आपको इसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। और इसको आप पूरे दिन में एक बार से दो बार इसको लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप रात में लगा रहे हैं तो रात में ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा क्योंकि वो पूरी रात आपके बॉडी पे रहेगा। और जो duration होता है वो चौदह दिन तक जनरली दिया जाता है कि चौदह दिन में जो भी आपको प्रॉब्लम है स्किन से रिलेटेड वो सही हो जाती है, लेकिन कई बार इसको बढ़ा करके ज़्यादा समय भी किया जाता है। ये डिजीज़ के सीवियरिटी के अकॉर्डिंग चेंज किया जाता है। अब इसके आगे देख लेते हैं साइड इफेक्ट्स, क्या क्या साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं mometasone को। तो वैसे तो आपने देखा कि ये काफ़ी अच्छी मेडिसिन है, काफ़ी अच्छी क्रीम है, लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी हैं। तो जो साइड इफेक्ट्स हैं वो आपको स्वेलिंग रह सकती है, स्वेलिंग के साथ साथ बॉडी में ईचिंग रह सकती है। जहाँ जिस सरफेस पे अगर आप लगा रहे हैं उस सरफेस पे आपको स्वेलिंग के साथ ईचिंग भी देखने को मिल सकती है। इसके अलावा फिर ड्राइनेस रह सकती है, जो भी आप जहाँ पे लगा रहे हैं वहाँ पे उसका जो स्किन है स्किन ड्राई हो जाएगा, स्किन पे सोर्स आ सकते हैं और जो स्किन का जो कलर है कलर चेंज हो सकता है। तो ये सारे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं, ये देखने को मिल सकते हैं। अगर इस तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट्स अगर आपके बॉडी पे दिख रहा है तो आप इस क्रीम को लगाना बंद करें, अपने डॉक्टर से मिले और उन्हें अपनी परेशानी बताएं ताकि वो आपको mometasone cream की जगह पे किसी और मेडिसिन क्रीम को प्रिस्क्राइब करें जिसे आप लगाने से आपको किसी भी तरीके का कोई भी फर्दर परेशानियों का सामना ना करना पड़े। आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्त फैमिली फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी इसके बारे में पता चल सके। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।